सब्सक्राइब कीजिए Deshi Bhakti चैनल को और घंटी ज़रूर दबाइए। hanuman ji की तस्वीर शायद हर घर में होती है और आज के इस वीडियो में हम आपको उनकी तस्वीरों से जुड़ी कुछ ऐसी बातों को बताने जा रहे हैं जो शायद आपको नहीं पता होंगी। संकट मोचन hanuman ji का नाम स्मरण करने से ही भाग्य से जुड़ी तमाम बाधाएं दूर होने लगती हैं और जो भी इंसान भगवान हनुमान की पूजा करता है उनके घर और परिवार में आने वाली आर्थिक समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। आपने hanuman ji की अलग अलग तस्वीरों को देखा होगा, लेकिन इन तस्वीरों से जुड़ी बातों के बारे में शायद आप कम जानते होंगे। तो हम आपको बताते हैं hanuman ji की तस्वीरों से जुड़ी कुछ बातें। जिन तस्वीर में hanuman ji श्री राम, सीता और लक्ष्मण की आराधना करते हुए दिखाई देते हैं, ऐसी तस्वीर की पूजा करने से hanuman ji जल्दी ही भक्तों पर प्रसन्न होते हैं। नौकरी में प्रमोशन और व्यवसाय में तरक्की पाने के लिए hanuman ji की ऐसी तस्वीर की पूजन करें जिसमें उनका स्वरूप सफ़ेद रंग का हो। इस बात का हमेशा ख्याल रखें कि hanuman ji बाल ब्रह्मचारी हैं, इसलिए पति पत्नी को उनकी तस्वीर बेडरूम में नहीं लगाना चाहिए। hanuman ji की तस्वीर को हमेशा घर के मंदिर में स्थापित करना चाहिए। भगवान राम की भक्ति में लीन दिखाई देने वाले hanuman ji की तस्वीर की पूजा करने से एकाग्रता बढ़ती है और मानसिक शांति का विकास होता है। सेवक हनुमान, जिस तस्वीर में hanuman ji श्री राम जी की भक्ति में लीन दिखाई देते हैं, ऐसी तस्वीर की पूजा करने से सेवा और समर्पण की भावना जागृत होती है। घर और कार्यस्थल पर सम्मान मिलता है। वीर हनुमान स्वरूप में साहस, आत्मबल, पराक्रम दिखाई देता है। hanuman ji ने कई राक्षसों का वध करके श्री राम के काज को संवारा था। ऐसी तस्वीर की पूजा से भक्तों को साहस और आत्मबल की प्राप्ति होती है। सूर्यदेव hanuman ji के गुरु हैं। जिस तस्वीर में hanuman ji सूर्यदेव की पूजा कर रहे हैं या सूर्य की ओर देख रहे हैं, उस स्वरूप की पूजा करने पर ज्ञान, गति और सम्मान मिलता है। देवी देवताओं की दिशा उत्तर मानी गई है। hanuman ji जिस तस्वीर में hanuman ji का मुख उत्तर दिशा की ओर है, वो hanuman ji का उत्तरामुखी स्वरूप है। उस स्वरूप की पूजा करने से सभी देवी देवताओं की कृपा मिलती है। घर में शुभ वातावरण रहता है। hanuman ji की तस्वीर में hanuman ji का मुख दक्षिण दिशा में हो तो उसे दक्षिणामुखी स्वरूप कहते हैं। दक्षिण दिशा यमराज की दिशा मानी जाती है और इस तस्वीर की पूजा करने से मृत्यु भय और चिंताएं समाप्त होती हैं। जिस तस्वीर में hanuman ji संजीवनी बूटी के पर्वत को उठाए हुए नजर आते हैं, ऐसी तस्वीर की पूजा करने से घर वालों की तरक्की की राह आसान होती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो।
उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी ज़रूर दबाएं।